और एक ख़बर करनोच से है जहां ओम साई जन कल्यान ग्राव में दोग सिवा समीत के सचीव विजे कुमार मिस्रा ने ग्राम सभाब भमर गाड़ा में डूर डूर भ्रमड का रिक्टम किया और आवास स्विवान सित रह गए पात्रों की लिस्ट तेयार के उन्होंने बताया मौजा भमर गाड़ा को एक आदर से ग्राम सभाब बनाना है वही उन्होंने यही कहा कि भमर गाड़ा ग्राम सभाब में पनप्रह भेटा चार पर अंकुष लगा कर एक एवं पदाधिकारियों का शयोग लेकर मौजा को विक्सित करने का काम करेंगे मौजा को विक्सित बनाना और अपराद और विवाद से मुख बनाना ही हमारी इस ग्राम समित का मुख और अंतिम लक्ष है आज आपने ग्राम सभा में डूर डूर का कारिकरम किया उसका क्या उद्रश था कि जो हमारे मौजा में सबसे गरीव और असाय व्यक्त है जो अभी आवाज से बंचित रहे हैं जिनकी आवाज कोई व्यक्त नहीं बन पाया ना वो संपन थे ना वो पैसे से संपन थे उनकी कोई दूर जिसकी नहीं सुन रहा था तो हमारी संप उनकी आवाज बनके उनको आवाज दिलाना उनका जीवन का थोड़ा उद्धार करने की जिसा में डो टू डो हमारा ये कंपेनिंग था क्या है बर्मण के दोरान कित्रे पात्र फाइगए बर्मण के दर्मियान तर्टे गाउं से मौजा बहिते गाउं से चार गाउं लगते हैं बुफ कि युद्ध शे से आठ अवियों की हर गाउं से हमको लिस्ट प्राप्ट की है सर यह जो समित चल लगी है इसमें क्या बृष्टा चाहते आप कुछ लगाम लगाएंगे जिसे ग्राम पंचात बहमार गाड़ा में बृष्टा चाहते हैं इस पर क्या कहीं जाएं हाँ मैं हमारी समित ने कहीं कहीं इस चीज का अबलोकन किया है कि हमारे मोजा में विकास के साथ साथ बहुत सी अपराधिक गट्विधिया चाहें वो विवास से जुरी हुई हो चाहें वो घृताशार से जुरी हुई हो हमारी समित उन सब चीजों के प्रतिगंभीर है और जो भविश्य में प्रभाव साली कदम होगा वो उठाने का पूरा प्रयास करेगी विकास को लेकर क्या तयारियां कुछ कर रहे हैं आपके समित में विकास को लेकर बर्तमान समय में आवास की समस्या बड़े बुजुर्गों की जो बर्धा पेंशन योजना है उसकी हम लोग एक निश्पक्ष और ज्याय सहीत एक लिस्ट त्यार करेंगे और वो प्रस्ताव प्रधान जी के